Hello students, आज के वीडियो में मैं आपके एक्सराइज 8.4 का कोशिश नमर 5 का 10 नमर अम्रों क्लास 10 मैं आज का चेक्टर 8 करें थे, इसके पिछले वीडियो में मैंने आप लोगे एक्सराइज 8.4 का कोशिश नमर 5 का यह एक्सराइज 8.4 का कोशिश नमर 1 से लेके 4 तक वह भी कोशिशन मैंने आप लोगे एक्सराइज 9 तक इसी के साथ का आभी तक हम लोग class and maths का chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 8, chapter 6 and chapter that is 11. मैंने आप लोगो explain कर दिया, तो अगर आपको साड़ा chapter का हर एक question अच्छे सी चिखना है, तो आप लोग उसको मेरे YouTube चरुमें जाकर उसको देख सकते हो, ठीक है? मैंने हार एक chapter का playlist बना के that is video upload कर दिया, तो अगर आपको कोई भी doubt लगे तो आप लोग उसको बार-बार repeat करके देख सकते हो, तो start करता है class, यहाँ पे exercise 8.4 का question number 5 का 10 number में दिया गया है, यहाँ पे 2 term है, यह term और यह term, यह term यह term यह term को हमको 10 square A की equal proof करना, ठीक है, that is right hand side T equal proof करना, तो हम लोगों को यह solve करके जैसे भी यह रिखाना है, और यह भी solve करके मुझे यह रिखाना, तो इसको कैसे करके घ्राम से देखिए, सबसे पेले, यहाँ पे मैं सबसे पेले इसको solve करता है, ठीक है, तो लिखूंगा मैं, that is 1 plus 10 square A divided by 1 plus 4 square A, तो सबसे पेले मैं का करूंगा, यह आपको, that is 4 square A लिखाई देरा, इसको हम लोग इसमें 4 ना put करेंगे, तो हम लोग जानते हैं, that is, that is 4 A, 4 A equal to 1 by, that is 10, ठीक है ना, तो यहाँ पे मैं का पूर करूंगा, 4 A की तो यहाँ पे 1 by 10, तो यहाँ पे उपर होला सेम होगा, 1 plus 10 square A divided by 1 plus, in place of 4 square A का पूर करूंगा 1 by 10, तो यहाँ पे का होगा, that is, 1 by 10 square A, यहाँ पे square था, यहाँ पे square था, इसलिए यहाँ भी square हाई, ठीक है, अब नीचे कुछ ने मतलब 1, अब मैं का करूंगा, उपर होगा सेम रहे का count, that is 1 plus 10 square A, अब मैं इन दोनों का LSM दोंगा, तो अगर मैं इन दोनों का LSM दोंगा, तो यहाँ पे LSM देने से क्याएगा, that is, 10 square A, अब क्या करूंगे, cross multiply, तो 1 into 10 square A, अब प्लस का प्लस, अब यहाँ पे 1 into 1, यह हो जाएगा 1, अब यहाँ पे ऊपर एक नमबर एक ता में नीचे फ्रेक्शन नमबर होने से, तो नीचे फ्रेक्शन का जो डिनोमेंटर होता है, वो उपर जाएगी क्या उपर जाएगा, multiply, तो यहाँ पे क्या रिखनी है, that is, यहाँ पे यह उपर चला गया, यह उतना होगा, that is, 10 square A, multiply हो इसके साथ, यह उपर अब ताम के साथ, ठीके, that is, 1 plus 10 square A, 1 plus 10 square A, इसके बाद, नीचे जो से में उसको लिखनेते हैं, क्या बचा, that is, 10 square A plus 1, तो यहाँ प्रेक्शन देखो आप लोग, यह 1 plus में, यह भी 1 plus में, और यह 10 square A plus में, यह भी 10 square A plus में, ठीके, तो यह दोलो सेम है, यह पूरा ताम, यह पूरा ताम जोलो सेम है, तो में क्या करूँगा इसको, कैंसल करूँगा, तो यह plus, मेरे पास क्या बचाएगा, that is, equal to, that is, 10 square, तो हाँ क्या बचा मेरे पास, 10 square A, और वो किसके equal to, that is, right-hand side के, तो मैंने इसको solve करके, यह right-hand side लेके आखे, ठीके, अब हम लोग करेंगे, next वाला solve, ठीके, that is, अब इसको solve करके, मुझे यह यह ले, ठीके, तो therefore, अब मैं इसको लिखता हूँ, that is, 1 minus 10 A divided by 1 minus 4 A, 4 A, का whole square, मैं सबसे पर लिखा करूँगा, जैसे की, यहाँ पे, quad square A को मैंने 1 by 10 square A में तोड़ा था, इन दा सेम इसको भी मैं, quad A को क्या लिखूँगा, 1 by 10, ठीके, तो यहाँ प्रिकाँगा, तो यहाँ प्रिकाँगा, 1 minus 10 A, ठीके ना, 1 का 1, फिर minus का minus, अब quad A, quad A के, quad A के जगाँ पर क्या लिखिंगे, that is, 1 by 10, तो यहाँ प्रिकाँगा, that is, in place of quad A, 1 by 10 A, ठीके ना, अब यहाँ प्रिकाँगा, अब नीचे कुछ से मतलब 1, अब यहाँ प्रिकाँगा, उपर उला तो सेम रहेगा, ठीके, 1 minus 10 A, सेम, 10 A, और नीचे होगा, इन दोनों का सेम नहेंगे, तो अगर इन दोनों का सेम नहेंगे, तो क्या आएगा, that is, 10 A, अब यहाँ प्रिकाँगे, cross multiply, तो यहाँ प्रिकाँ, 10 A into 1, यहाँ प्रिकाँगा, that is 10, ठीके, और minus का, minus, अब 1 into 1, यह कितना हो जागा, that is 1, ठीके, अब यह square था square, अब इसके बाद, अब मैंने आपको बताया था, कि अगर उपर एक number है, और नीचे flexor number, तो नीचे उला जो होता है, वो उपर जाके multiply हो जाते है, ठीके, तो यहाँ प्रिकाँगे, that is, equal to, यहीं पर कर लिते है, यहाँ पर, that is, यह उपर जाके multiply हो जाते है, तो 10a, फिर bracket, यहाँ पर जाते है, that is, 1 minus 10a, divided by, नीचे का बता, that is, 10a minus 1, 10a minus 1, और यह whole का, कितना है, square, ठीके, इसके बाद, इतना करने के बाद, यहाँ पर मैं इन दूनों को same लिके आना चाहता, ठीके, तो मैं का करूँगा, यह वोला, यहाँ से minus common ले लेटा है, अगर मैं minus common लेता हूं, तो यहाँ पर, तो जब माइनस को कॉमोन लेते हैं तो जो प्लस वाला तर्म होता है वो माइनस बन जाता है और जो माइनस वाला तर्म होता हो प्लस बन जाता है तो यहां पर क्या होगा देटिस इसके बाद यहां पर क्या होगा यह वोला टर्म देखिए यह माइनस वाने इधर भी प्लस देखिए इधर भी प्लस देखिए तो इधर यह दोनों क्या देखाए कैसर तो क्या बचेंगा देखिए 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 झाल झाल